तो यहाँ पर पर्टिकुलर हम इंट्रोडक्शन देखने वाले हैं Git का कि Git है क्या, और साथ में आ, इसके अंदर जो जो चीज़ें हैं या जो इसका बेसिक्स है वो हम यहाँ पर सिर्फ देखने वाले हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि Git है क्या। तो Git एक वर्जन कंट्रोल सिस्टम है, है ना, जिसको बनाया था लिनस टोरवाल्ड्स ने। बट ये है क्या वर्जन कंट्रोल सिस्टम? तो वर्जन कंट्रोल सिस्टम क्या होता है कि ये एक वर्जनिंग होता है जिसको हम मैनेज करते हैं। आ, जैसे कि कोई आप एक फाइल पर वर्क कर रहे हो, अब उसका आप एक वर्जन बनाते हो कि यार वर्जन वन में मेरा सॉफ्टवेयर ये है, वर्जन टू पे ये है, यानी कि थोड़ा बहुत अपडेट्स वगैरह जो होते हैं उसके अंदर आप ऐसा बोल सकते हो। तो ये एक वर्जन कंट्रोल सिस्टम होता है आ, जिसके अंदर हम लोग क्या करते हैं कि अपनी फाइल्स को मैनेज करते हैं। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि वर्जन कंट्रोल सिस्टम कितने तरीके के होते हैं, है ना, क्योंकि अपने डे टू डे लाइफ के अंदर मल्टीपल तरीके के वर्जन कंट्रोल सिस्टम है। तो फर्स्ट हमारे पास क्या है कि जो कि लोकल वर्जन कंट्रोल सिस्टम है, सेकंड है हमारा सेंट्रलाइज्ड और थर्ड है हमारा डिस्ट्रीब्यूटेड। तो हम क्या है कि वन बाय वन सभी को देखने वाले हैं कि आ, ये हमारा लोकल वर्जन कंट्रोल सिस्टम क्या है, सेंट्रलाइज्ड क्या है और डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम क्या है। तो हमारा जो वर्जन कंट्रोल सिस्टम होता है जो लोकल होता है उसके अंदर क्या होता है कि हम लोग अपने लोकल कंप्यूटर पर आ, सभी फाइल्स को मैनेज करते हैं। तो हमारे पास एक कंप्यूटर है, उसके अंदर हम लोग क्या कर रहे हैं कि वर्जन के हिसाब से अपनी फाइल्स को अरेंज कर रहे हैं। जैसे कि आपने एक आप प्रोजेक्ट बनाया, उसका आपने वर्जन वन आपने सबसे पहले क्या किया कि आपने उस पर वर्क किया, तो आपने उसको लिखा कि भाई ये हमारा वर्जन वन है। उसके बाद फिर आपने एक और फोल्डर बनाया और उसके अंदर आपने लिखा कि ये हमारा वर्जन टू है सेम प्रोजेक्ट का। फिर आपने एक और फोल्डर बनाया जो कि होगा वर्जन थ्री का। तो आप क्या करेंगे कि जो वर्जन है वो आप लोकली अपने कंप्यूटर के अंदर क्या कर रहे हैं कि स्टोर कर रहे हैं, है ना, फोल्डर वाइज अपने कंप्यूटर के अंदर आप उसको फोल्डर वाइज स्टोर कर रहे हैं। इस चीज़ को हम बोलते हैं लोकल वर्जन कंट्रोल सिस्टम। इसी का जो नेक्स्ट फेज आता है वो है आता है अपना सेंट्रलाइज्ड वर्जन कंट्रोल सिस्टम। तो सेंट्रलाइज्ड वर्जन कंट्रोल सिस्टम में क्या होता है कि आपके पास एक सेंटर में एक जो रिपोजिटरी होती है, उसके अंदर आप क्या करते हैं कि उसी के अंदर सारी रिपोजिटरी आपकी होती है जो कि वर्जन वन है, वर्जन टू है और वर्जन थ्री है, और आप डायरेक्टली आप इसके अंदर चेंजेस करते हैं, है ना। अपने सिस्टम के साथ में आपने क्या किया कि वर्जन थ्री आपने उठाया, इसके अंदर काम किया आपने और आपने इसको पुश कर दिया पूरे वर्जन को। आ, ये हमारा सेंट्रलाइज्ड वर्जन कंट्रोल सिस्टम होता है जिसके अंदर आपके सेंट्रल पे आपकी रिपोजिटरी होती है और वही एक्सेस करते हैं हमारे सभी आ, जो आ, एक तरह से कंट्रीब्यूटर्स हैं या जो एम्प्लॉयज़ हैं या जो developers हैं वो लोग इसको यूज़ करते हैं। इसका पॉपुलर एग्जाम्पल है एक तरह से आप यहाँ पर देख देख सकते हैं टी एफ एस करके है और एस वी एन करके है। फिर आता है आपका डिस्ट्रीब्यूटेड वर्जन कंट्रोल सिस्टम। अब डिस्ट्रीब्यूटेड वर्जन कंट्रोल सिस्टम के अंदर क्या होता है कि हमारे पास एक सर्वर होता है बीच में, है ना, और उसको जो भी developer आता है वो क्या करता है कि उसका एक कॉपी उठा लेता है। जैसे कि हमारे पास यहाँ पर आ, तीन वर्जन है, वर्जन वन, वर्जन टू और वर्जन थ्री। तो ये developer क्या करेगा, जो उसने क्या किया कि इसको पूरे अपने सिस्टम के अंदर कॉपी कर लिया। जो उसका लोकल सिस्टम है, जो एना का जो लोकल सिस्टम है उसके अंदर उसने क्या किया कि इन सभी वर्जन को उसने कॉपी कर लिया और फिर इसके अंदर जब वो चेंजेस करते तो वो उसको पुश कर देती है यहाँ पर।
तो जो कोड यहाँ पर होगा वही उसके लोकल में भी होगा। तो इसका फ़ायदा क्या होता है कि अगर let's say कि मार्क का यहाँ से कोड हट गया तो क्या होगा कि फिर वो वापस यहाँ से सर्वर से उठा सकता है, या सर्वर का भी let's say कि कोड हट गया बाय the way या डिलीट हो गया, तो क्या होगा कि आप किसी भी यूज़र के सिस्टम से आप वो कोड सभी उठा सकते हैं। तो ये ईजी होता है, आपका जो कोड होता है उसको फिगर आउट करना, या सेफ भी होता है। बल्कि सेंटर वाले में आपका कोड सेफ नहीं है because वो एक सेंटर में आ, सिर्फ यूज़फुल है। जैसे आप यहाँ पर देखेंगे सेंट्रल के अंदर, तो यहाँ पर क्या होगा कि आपके सेंटर में कोड है, तो यहाँ से अगर वो डिलीट हो जाता है बाय the way या कैसे भी करके, तो आपका कोड गायब हो जाता है। तो सेंट्रलाइज्ड में दिक्कत होती है, but distributed version control system में क्या होता है कि आपका सभी कोड आपका डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, तो ये सेफ होता है बेसिकली। और सभी लोग क्या करते हैं कि इसके अंदर अपने हिसाब से चेंजेस करके उसको पुश। तो Git हमारा क्या होता है कि वो एक फ्री एंड ओपन सोर्स है, यानी कि सभी लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि कोई रिस्ट्रिक्शंस है कि भाई ये यूज़ नहीं कर सकते, अगर आपने पेमेंट नहीं किया तो आप यूज़ नहीं कर सकते, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये एक फ्री एंड ओपन सोर्स है आपका। वो टीम और जो भी उसके एम्प्लॉयज़ हैं या developers हैं, वो बहुत सारे टीम्स को या एम्प्लॉयज़ को यानी कि साथ में लाता ताकि वो किसी सेम प्रोजेक्ट पे वर्क कर सके। हाँ, कोई एक प्रोजेक्ट है उसके ऊपर बहुत से लोग काम करना चाहते हैं, तो वो सभी लोग क्या कर सकते हैं कि काम कर सकते हैं साथ में। Git का यूज़ किस लिए होता है? तो Git का यूज़ होता है आपकी फाइल को ट्रैक करने के लिए कि आपने कौन कौन से चेंजेस किए हैं, कौन सी फाइल में आपने चेंजेस किए हैं, ये सभी ट्रैक करता है हमारा Git। ठीक है, ये एक टेक्नोलॉजी है बेसिकली जो कि इसका काम है फाइल्स को ट्रैक करना, उसके चेंजेस को ट्रैक करना और किसने चेंज किया, who made changes, किसने उस फाइल के अंदर चेंजेस किए हैं और क्या चेंजेस किए हैं, इस चीज़ को ये ट्रैक करके रखता है। साथ में कोड कोलैबोरेशन के लिए भी काम करता है कि आप जो है कोड मर्ज कर सकते हैं एक दूसरे का, आप साथ में काम कर सकते हैं, टीम के साथ में आप काम कर सकते हो। तो इस तरीके से काफ़ी यूज़फुल होता है। और आप देखेंगे कि डे टू डे लाइफ में जो भी हमारे developers होते हैं वो अपने लगभग सेवेंटी परसेंट developers use करते हैं, बट ये ज़्यादा आंकड़ा होगा because seventy percent नहीं, लगभग ये approx eighty to ninety percent developers हमारे यूज़ करते हैं। Because आप किसी न किसी फेज पे अगर आप developers हैं तो आप Git को आप यूज़ करोगे ही। बिगनर्स नहीं हो तो ही ऐसा हो सकता है कि आप नहीं यूज़ कर रहे हो, बट मोस्टली लोग यूज़ करते हैं। Developers can work from work together from anywhere in the world. तो जैसे कि अभी वर्क फ्रॉम होम चल रहा है मोस्टली developers का, तो उसके अंदर क्या होता है कि आप वर्ल्ड के किसी भी कोने में हो, आप अपने कंपनी के जो भी सॉफ्टवेयर्स हैं या उनको बना सकते हो। तो आप क्या करते हो कि आप Git पर आप डिपेंडेंट रहते हो। आपने क्या किया कि कोड आपने डाउनलोड किया, आपने उसके अंदर कुछ कोड लिखा और आपने उसको फिर अपने रिपोजिटरी के अंदर डाल दिया, यानी कि जो सर्वर है आपके Git का उस पर आपने डाल दिया। वहाँ से फिर कोई भी उस कोड को देख सकता है कि आपने क्या वर्क किया है आज और कितना। तो ये पॉसिबल हो पाया है Git की टेक्नोलॉजी की वजह से ही, because हम लोग क्या कर सकते हैं कि दूर रह के भी हम लोग सेम प्रोजेक्ट पे वर्क कर सकते हैं।
फिर developers can see the full history of the project. तो कोई एक नया developer आता है और उसको अगर आप कोई एक प्रोजेक्ट देते हो तो वो बिगनर से देख सकता है स्टार्टिंग से कि किसने क्या कोड पुश किया हुआ है, है ना, या कुछ बग आई तो आप उसको रिजॉल्व कर सकते हो आपकी हिस्ट्री देख करके कि किसने कब क्या चीज़ चेंजेस की है। तो ये सारा चीज़ क्या करता है कि Git अपना रिकॉर्ड करता है कि किसने चेंज किया है, कब चेंज किया है और कौन सी फाइल में चेंज किया है। तो इससे क्या होता है कि आपका डीबगिंग आसान हो जाता है। किसी प्रोजेक्ट के अंदर कुछ गलत कोड पुश हो गया तो आप उसको हटा सकते हो मेनली आप ट्रैक करके। तो developers क्या कर सकते हैं कि जो भी आपके वर्जनिंग है उसके हिसाब से वो स्विच हो सकते हैं। अब Git और GitHub में देखोगे तो काफ़ी सिमिलैरिटीज़ हैं, क्योंकि Git क्या करता है कि ये एक टेक्नोलॉजी है बेसिकली जो कि यूज़ की जाती है आपकी कोड को मैनेज करने के लिए, और GitHub क्या है, वो एक क्लाउड बेस्ड है। ये एक क्लाउड बेस्ड होस्टिंग सर्विस है जो Git को यूज़ करती है, Git technology को यूज़ करके हमें सर्विस प्रोवाइड करती है। आ, आप देखेंगे कि जो भी हमारे पास ओपन सोर्स प्रोजेक्ट होते हैं वो मेनली Git पे ही होते हैं, यानी कि GitHub पे आप वहाँ से जाके उसको कॉपी पेस्ट वगैरह कर सकते हैं। I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि इस रिलेटेड कोई क्वेश्चन आपके मन में तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं उसको जो जवाब दूंगा। मिलते हैं वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।